हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीएसएल के मैच नंबर सिक्स की, जो कि खेले जाएगा Peshawar Zalmi vs Karachi King के बीच में। और ये दोनों ही टीमें अपना पहला पहला मैच हार चुकी हैं, मैं बता रहा हूं आपको। और इनके बीच जो मैच है वो खेले जाने वाला है गद्दाफी स्टेडियम में, लाहौर में ये मैच होगा। लाहौर की जो पिच है वो पटाखा एकदम पिच है, बिल्कुल पाटा पिच है, इतना ज़्यादा रन बनता है ना वहाँ पे। हम आपको बताने वाले हैं आगे वीडियो में कि कितना रन बनता है, कौन सा ऐसा प्लेयर है जो यहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया हुआ है, कौन से ऐसे प्लेयर को यहाँ पे विकेट मिलते हैं, कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो एक दूसरे टीमों के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेलते हैं। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे ही करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको कल के मैच के लिए किस तरीके की स्ट्रेटजी होनी चाहिए ये बताने वाला हूँ, किस ऑर्डर के बैट्समैन को आपको लेना है कल के मैच के लिए ये भी बताने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि निरंतर ये देखा गया है लास्ट पिछले कुछ मैचेस में गद्दाफी स्टेडियम के कि वो प्लेयर बहुत ज़्यादा चले हैं जो टॉप ऑर्डर बल्लेबाज हैं कल के मैच के लिए। तो कौन से प्लेयर चलने वाले हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। साथ ही साथ हम स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे ही करेंगे। उसके पहले किस तरीके से आपको सिलेक्शन परसेंटेज का भी ध्यान देना है, किस तरीके से आप सिलेक्शन परसेंटेज को भी अपनी टीम बनाने में इंक्लूड करेंगे ताकि आपकी जो टीम है वो अच्छा परफॉर्म करे, अच्छे रैंक पे आए, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अभी तक आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो टेलीग्राम चैनल भाई पक्के से ज्वाइन कर ली कर लीजिए। आपको फ़ायदा मैं बताता हूँ कि क्या है टेलीग्राम चैनल का ज्वाइन होने का फ़ायदा। पहले आप ये देख लीजिए कि ज्वाइन कैसे होना है। इसी वीडियो के नीचे आप देखोगे तो एक मोर मोर ऐसे लिखा होगा, मोर का आ, लिखा होगा, वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको टेलीग्राम का मेरे लिंक ओपन होके दिख जाएगा यहाँ पे, है ना। इस टेलीग्राम के लिंक पे ओपन करोगे तो एक ज्वाइन की बटन आएगी, आपको सिंपली वो उसको दबा के क्या हो जाना है, ज्वाइन हो जाना है। ज्वाइन होने से फ़ायदा ये है कि जिस टीम के साथ मैं जीएल खेलता हूँ वो टीम तो मैं वहाँ पे प्रोवाइड करता ही करता हूँ, साथ ही साथ मैं डिस्कस करता हूँ कि किस प्लेयर को वहाँ पे आज के मैच पे लेना चाहिए, वो भी रन टाइम पे। उसके बाद पिच का जो लाइव कंडीशन है कि कैसी पिच दिख रही है फोटोज़ में, बिल्कुल बिल्कुल लाइव कंडीशन के साथ मैं बताता हूँ आपको कि किसको यहाँ पे मदद मिलने वाली है, उसकी फुटेज वहाँ पे मैं अपलोड करता हूँ। साथ ही साथ ये जो पीडीएफ है ये भी आपको वहाँ पे दो घंटे पहले अपलोड कर देता हूँ, ताकि जब भी आप अपनी टीम बनाएं एटलीस्ट आपके पास डेटा की कोई कमी ना हो, एनालिसिस की कोई कमी ना हो, ठीक है। आप एक अच्छी टीम बनाएं और जीएल जीतें या जीएल जीतने की बिल्कुल कगार पे रहें, एटलीस्ट अपना आप प्रॉफिट करते रहें, इतना याद रखिए। ये हो गई बात इंट्रोडक इंट्रोडक्शन की। अब आ, आते हैं कुछ काम की बातें करते हैं, ठीक है। अगर आपने ये सारी चीज़ें कर ली होंगी अभी तक, ठीक, तो अब मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको कुछ ना कुछ दूं, कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें सिखाऊं, ठीक है, ताकि आपकी जो टीम है उसमें आपको क्या हो, बेनिफिट हो जब भी आप टीम बनाएं। सबसे पहले हम बात करते हैं पिच रिपोर्ट की।
तो मैंने आपको बताया है कि ये जो ट्रैक है वो एकदम फ्लैट ट्रैक है, ठीक है। यहाँ देखिए बैट्समैनों को बहुत ज़्यादा फेवर करती है, स्पिनर लिखा हो इस मतलब सीधे तौर पे लिखा हुआ है यहाँ पे। It also has the spinner to grip the balls as the game is progress, यानी जो गेम है, जो भी Cricket है वो अगर थोड़ा दूर मतलब देरी तक खेल खेलेगा विकेट तो जो है यहाँ पे सेकेंड इनिंग में हो सकता है कि स्पिनर को थोड़ी मदद मिले, जो कि अभी तक ज़्यादा देखा नहीं गया है, ठीक है। इतना मैं बता दे रहा हूँ। कल का जो वेदर रहा है वो जो है 22 डिग्री सेल्सियस है और बारिश का कोई चांस ही नहीं है कल के मैच के लिए। तो ये रही बात पिच रिपोर्ट अभी तक के गद्दाफी स्टेडियम की। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कितने मैच, इस ग्राउंड का स्टैट्स क्या कहता है कि कितने मैच खेले गए हैं और खेलते हुए पहले बैटिंग करते हुए टीम जो है कितनी बार जीती है, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम कितनी बार जीती है, क्या जो है स्कोरिंग पैटर्न रहा है। तो अभी तक फोर्टी फोर मैचेस, चौवालीस चौवालीस मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से 28 मैच जो है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीत गई है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जो है 16 मैच जीती हुई है, ठीक है। यानी बैटिंग पहले जो बैटिंग करता है उसके चीज जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। टाई एक भी मैच नहीं है। एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग की अगर हम बात करें तो 176 रन है। आप सोच सकते हैं कि कितना रन बनता है यहाँ पे। 145 रन यहाँ का जो है हाईएस्ट स्कोर है और छिहत्तर रन 10 विकेट के नुकसान पे यहाँ का लोवेस्ट स्कोर है। अभी तक स्कोरिंग पैटर्न की बात किया जाए, क्यों स्कोरिंग पैटर्न की बात कर रहे हैं हम, क्या ताकि हमें जब स्ट्रेटजी हम बनाएं तो उसमें हमें इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिले, ठीक है, कि कल का स्कोर क्या होने वाला है। उसके लिए जो है आपको क्या देखना पड़ेगा, स्कोरिंग पैटर्न क्या है। तो डेढ़ सौ से नीचे जो है अभी तक सात बार रन बन चुका है, डेढ़ सौ से लेके एक सौ उनसठ के बीच में नौ बार रन बन चुका है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में चौदह बार और एक सौ नब्बे से ऊपर जो है आप देख सकते हैं चौदह बार। यानी इन्हीं दोनों को जोड़ दिया जाए जो लास्ट के दो हैं, ठीक है, 170 से ऊपर आप टोटल देखिए तो 28 बार बन चुका है रन चौवालीस मैचेस में, यानी मोर देन 50% रन जो है जो है इन्हीं दो मतलब इन्हीं दो कंडीशंस में बनता है, 170 से ऊपर और 190 से ऊपर रन, ठीक है। यानी हाई स्कोरिंग मैच कल का होने वाला है। कल के लिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 190 से ऊपर रन होगा। क्यों होगा 190 से ऊपर रन? पहली बात कि ये मैच जो है वो दोपहर का है, तो पिच बहुत पाटा होने वाली है, वहाँ पे सूर्य की किरणें होंगी, ठीक है, तो कोई मॉइस्चर नहीं होगा, कोई किसी को कोई ग्रिप ग्रुप नहीं मिलने वाला है, तो बल्लेबाज अगर खुद से गलती नहीं करेगा तो वहाँ पे रन बहुत मारेगा, ठीक है। अब रहून रन रही बात रन मारने की, तो ये भी देख लेना है हमें कि कौन सा मैचेस में कितना रन बना हुआ है और किसको विकेट मिलता है, ताकि हमें जो है <clears throat> गेंदबाज भी तो लेना है ग्यारह टीम में, तो गेंदबाज लेने के लिए भी आसानी होगी। अब हम बात कर लेते हैं, मैंने इसीलिए चार मैच का सैंपल साइज लिया हुआ है। लाहौर कलंदर वर्सेस जो है यहाँ पे क्वेटा ग्लेडिएटर्स का मैच है, आप देख सकते हैं 170 रन बना हुआ है सात विकेट के नुकसान पे, और उसको टीम जो है क्वेटा ग्लेडिएटर्स चेस कर दी एक सौ अट्ठासी रन बना के पाँच विकेट के नुकसान पे। अब इसमें भी आप देखिए कि पेसर को कितना विकेट मिला हुआ है, पाँच दो सात, पाँच तीन सात विकेट मिला हुआ है पेस, आ, पेसर को, और स्पिनर को मिला हुआ है पाँच विकेट। टोटल कितने विकेट गिरे हुए हैं, बारह विकेट गिरे हुए हैं, ठीक है। तो टोटल जो है अभी तक बारह विकेट गिरे हुए हैं, और इन बारह विकेट में से आपको देखिए पेसर को कितना विकेट मिल गया, सात विकेट, और स्पिनर को पाँच विकेट, यानी मोर और लेस मामला इक्वल है, ठीक है। अब इसमें भी आप देखिए, इसमें भी कि Quetta second inning, second match में क्वेटा ग्लेडिएटर्स खेली 206 रन बनाई पाँच विकेट के नुकसान पे, Peshawar Zalmi खेली 190 रन बनाई छः विकेट के नुकसान पे, और इस मैच में, इस मैच में क्वेटा, Peshawar Zalmi जो है वो हार गई, है ना। अब इसमें भी आप देखिए कितना विकेट गिरा, टोटल मिला के ग्यारह विकेट गिरा है, ठीक है। पहली चीज़ ग्यारह विकेट गिरा, इसमें पेसर ने कितना विकेट लिया, सात विकेट लिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। और स्पिनर ने कितना विकेट लिया हुआ है, स्पिनर ने कितना विकेट लिया हुआ है, तीन विकेट लिया हुआ है, वो भी किस में लिया हुआ है, सेकेंड इनिंग में लिया हुआ है, ये भी याद रखिए, ठीक। अब लगातार आप देखिए फर्स्ट मैच जो है हुआ है उसमें भी एक सौ सत्तासी रन बना, सेकेंड मैच हुआ है दो सौ छह रन बना हुआ है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि दो सौ, दो सौ रन बनने के बाद, एक सौ सत्तासी रन बनने के बाद अगली टीम जो है भड़ाक से आउट हो जाती है, है ना, दस छोटे से स्कोर पे आउट हो जाती है, एक सौ दस रन बना के आउट हो जाएगी, एक सौ बीस रन बना के आउट हो जा रही, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आप देखिए वो चेस कर रहे हैं, यानी पटाखा पीछे रन दोनों तरफ से आने वाला है, यानी इस मैच में बैट्समैन चुनने का सबसे बड़ा एडवांटेज होने वाला है। अगर वो अच्छा खेल गए तो आपके वारे नियारे हो जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा फोकस आप बैट्समैन चुनने पे कल के मैच के लिए करिएगा। थर्ड मैच सैंपल साइज की बात करें तो इस मैच में भी आप देखिए एक सौ पंचानवे रन बना हुआ, पहले में एक सौ सत्तासी, दूसरे में दो सौ छह, तीसरे में कितना एक सौ पंचानवे रन पांच विकेट के नुकसान पे, ठीक। अब उसको जो है आप देखिए इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है दो सौ रन, दो सौ रन बनाई और जीत गई दो विकेट के नुकसान पे, है ना। इस मैच में सात ही विकेट गिरा और टोटल पेसर को कितना विकेट मिला हुआ है, मात्र और मात्र चार विकेट, और स्पिनर को मात्र दो विकेट, ठीक है, मात्र दो विकेट, है ना। तो कल का जो इन, इन जो डेटा आ रहा है इनसे एक सीख मिलती है, मैं बताता हूँ क्या सीख है वो। फोर्थ मैच की बात करें तो हम लाहौर कलंदर देखिए दो सौ रन बनाई छः विकेट के नुकसान पे, ठीक है, और जो है उसको चेज नहीं कर पाई टीम, एक सौ निन्यानवे पे आठ, आठ विकेट के नुकसान पे टीम बनाई। टोटल जो है इसमें भी चौदह विकेट गिरा, ठीक है, जिसमें से पेसर ने सात विकेट लिया हुआ है और स्पिनर ने छः विकेट लिया हुआ है, ठीक। तो समझने की बात यह है कि यहाँ पे देखिए हर एक मैच में लगभग कोई भी टीम ऐसी नहीं है जो ऑल आउट हुई हो। ये पूरे चार, मैच का डेटा है, ठीक है। चार मैच का मतलब आठ इनिंग में कोई भी ऐसी टीम नहीं है जो ऑल आउट हुई हो। और बहुत सारी टीम तो मतलब यहाँ पे यहाँ पे देखिए केवल दो विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे देखिए केवल पाँच विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे पाँच विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे छः विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे मात्र पाँच विकेट गिरा हुआ है, ठीक है। तो हमें उन प्लेयर्स को चूज़ करना है कल के मैच के लिए जो बैटिंग टॉप ऑर्डर में करते हों और जो ऑलराउंडर हों लेकिन बैटिंग ऑलराउंडर हों, ठीक है। बॉलर्स के पर्सपेक्टिव में कल के मैच के लिए टीम जो है थोड़ी कम बनाना है, इतना याद रखिएगा। पेसर को जो है, पेसर को कितना विकेट मिला हुआ है इन चार मैचेस की अगर बात करें तो 25 विकेट और स्पिनर को 16 विकेट मिला हुआ है, ठीक। ये रही बात, बहुत इतना समझाने के डीप नॉलेज है, इससे ज़्यादा नॉलेज पूरे यूट्यूब में आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, इतना याद रखिए। अब इसके बाद भी अगर आप गलती कर रहे हो ना तो ये सिंपल सा फंडा है कि आप मेरी बातों को बिल्कुल नहीं सुन रहे हो, ठीक है। आप बात को सुनिए, अच्छे से सुनिए और उसको इम्प्लीमेंट कर दीजिए, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा बॉलर्स की, बॉलर की तरफ से कि किस किस टाइप के बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है। तो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर की अगर हम बात करें तो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को अभी तक चौवालीस मैचेस हुए हैं, ठीक है, जिसमें से फर्स्ट इनिंग में चौवालीस विकेट और सेकेंड इनिंग में चौंसठ विकेट मिला हुआ है। वहीं लेफ्ट आर्म स्पिनर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में चालीस विकेट और सेकेंड इनिंग में पैंसठ विकेट विकेट मिला हुआ है। अब राइट आर्म फास्ट बॉलर की बात करें तो 128 फर्स्ट इनिंग में है, ठीक है, और 120 जो है वो सेकेंड इनिंग में विकेट गिरा हुआ है, मिला हुआ है। Right arm fast bowler spinner की बात करें तो जो है बयालीस विकेट जो है आपके फर्स्ट इनिंग में है और छियालीस विकेट आपके कहाँ पे है, सेकेंड इनिंग में है। तो इस तरीके का कुछ कॉम्बिनेशन रहता है अगर आप बॉलर्स की बात करें तो। लेकिन पिछले कुछ मैचेस से ये ट्रेंड रहा है कि बॉलर्स की थोड़ी कम तवज्जो दी गई है, ठीक है। तो आप जो है थोड़ा बॉलर्स को अगर रख रहे हैं तो पेसर को रखिएगा, स्पिनर को अगर रख रहे हैं तो सेकेंड इनिंग में आप स्पिनर जो हैं उनको रख सकते हैं, ठीक है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि आप क्लियरली यहाँ देखिए, यहाँ भी तीन विकेट मिला हुआ है सेकेंड इनिंग में, यहाँ एक विकेट मिला हुआ है, यहाँ दो विकेट मिला हुआ है। और टोटल अगर हम बात करें यहाँ पे तो यहाँ तीन विकेट, यहाँ एक विकेट और यहाँ पे चार विकेट, ठीक है। तो यानी जो पहले पहले यहाँ पे देखिए तीन चार तीन सात, चार तीन सात और एक आठ विकेट, जो पहले स्पिन कर रहा है ना पहले इनिंग में, उनको जो है विकेट ज़्यादा मिल रहा है, कंपेयर करेंगे आप जो है लगभग सेकेंड इनिंग वालों से। लेकिन तो आप जो है थोड़ा स्पिनर को ध्यान से चूज़ करिएगा कल के मैच के लिए, मैं अभी बता दे रहा हूँ, ठीक है। फास्टरों में तो आपको समझ में आता है कि किसको लेना है, स्पिनर में आपको थोड़ा ध्यान से चूज़ करना पड़ेगा। वो कौन से प्लेयर होंगे मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। टोटल अगर मैचेस की बात किया जाए इन दोनों टीमों के बीच में तो पाँच मैच खेले गए हैं कराची, सॉरी उन्नीस मैच में से पाँच मैच कराची जीती है, चौदह मैच जो है Peshawar Zalmi जीती है, ठीक है। तो आपकी संभावना बहुत ज़्यादा है Peshawar Zalmi की कल के मैच की जीतने की। अब हम Peshawar Zalmi की बात करें तो बाबर और अयूब ये हैं आपके ओपनर, ओपनिंग करने आएंगे। मोहम्मद हारिस और टॉम रामपॉल पावेल, ठीक है, नंबर छः पे आएंगे डीन, नंबर सात पे आसिफ, नंबर आठ पे आमिर, नंबर नौ पे सलमान, नंबर दस पे लूग, नंबर ग्यारह पे आपके मोहम्मद जिशान। तो ये होने वाली है प्लेइंग इलेवन Peshawar Zalmi की। तो बैट्समैनों से पहले अगर हम बात करें कि किसको कौन जो होगा जो स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग करेगा, कौन जो होगा एंडिंग ओवर में बॉलिंग करेगा, क्योंकि उसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है विकेट लेने की। तो स्टार्टिंग ओवर में फेंकने आते हैं आपके आमिर जमाल, ल्यूक और सलमान, ये जो है आपके स्टार्टिंग ओवर में फेंकने आएंगे और यही तीनों मिलके आपके क्या करेंगे, डेथ ओवर की भी बॉलिंग कर देते हैं। तो इन तीनों को wicket as a as a bowler wicket लेने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन जाती है, ठीक है। लेकिन कल के मैच के लिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि बॉलर्स के पर्सपेक्टिव में आपको कल के मैच के लिए टीम नहीं बनानी है। अब हम बात करेंगे बैट्समैनों की, तो सैम अयूब रिसेंट फॉर्म देखिए बयालीस, ठीक है, और लास्ट में बाबर का भी क्या है, अड़सठ रन है। अब वेन्यू पे अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे इकतीस का एवरेज है और हेड टू हेड में सात का एवरेज है। अगर हेड टू हेड बाबर का देखें तो चौंतीस का एवरेज है और वेन्यू पे उनतालीस का एवरेज है, ठीक है। तो बाबर तो आपके जीएल की टीम में होंगे ही होंगे। सैम अयूब क्या आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, मेरे हिसाब से आपको सैम अयूब को भी आप लेके चल सकते हैं कल के मैच के लिए। फिर नंबर तीन पे आपके आते हैं मोहम्मद हारिस जो विकेट कीपर हैं, बत्तीस का एवरेज है और हेड टू हेड में आपका बीस का एवरेज। तो सैम अयूब को आप ड्रॉप कर, अगर अगर थोड़ा सा हेजिटेशन है आपको तो सैम अयूब को आप ड्रॉप करके हारिस को ले सकते हैं और ये कल के मैच के लिए आपका ट्रम्प प्लेयर बन के दिखाएगा। कल के मैच के लिए बहुत ही पोटेंशियल है इस बंदे के पास, मार सकता है भाई। टॉम की बात करें तो टॉम को कल के मैच में रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, मैं जीएल की टीम में टॉम को भी लेके चलूँगा। क्यों लेके चलूँगा? क्योंकि हेड टू हेड में बहुत अच्छा खेलते हैं, ठीक ठाक वेन्यू पे भी स्कोर है, तो कल का मैच जो है इन्हीं के ब्लॉकबस्टर से रहेगा। और ध्यान रहे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको जो बनाना है वो किसको बनाना है, बैट्समैन को कल के मैच के लिए बनाना है। अब राम पावल की बात करें तो ये नंबर पाँच पे आते हैं, थोड़ा सा नीचे है, ठीक है, सत्रह आठ इक्कीस तिरसठ ये है इनका recent form. Head to head में सड़सठ का एवरेज है, वेन्यू पे उन्नीस का एवरेज है। तो कल की जीएल की टीम में ये भी होने चाहिए मेरे, ठीक है। यानी अगर पांच बल्लेबाज हैं तो यहाँ से आपको तीन बल्लेबाज तो चाहिए ही चाहिए। कौन से वो तीन बल्लेबाज होंगे आप जो है मेरे फाइनल टेलीग्राम चैनल पे देखिएगा कि कौन से वो तीन बल्लेबाज होने वाले हैं कल के मैच के लिए। अब डीन की बात करें तो अभी तक अभी नए हैं, एक ही इस वेन्यू पे एक ही मैच खेला और ग्यारह रन बनाया है, ठीक है। तो ट्रम्प प्लेयर में अगर आपको लेना है ट्रम्प प्लेयर में तो आप डीन को भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, डीन को भी ट्राई कर सकते हैं। अगर अदरवाइज ये राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर भी हैं तो आपको विकेट लेने के भी चांसेस कल के मैच के लिए थोड़े ज़्यादा बन जाते हैं। आसिफ को मैं कल के मैच के लिए थोड़ा ड्रॉप करके चलने वाला हूं क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे आता है, इसलिए इनको टाइम नहीं मिलता है। आमिर जमाल की बात करें तो जो है इनका रिसेंट फॉर्म लास्ट मैच में सात रन ही बनाया था, वेन्यू पे पाँच का एवरेज है, हेड टू हेड में तेरह का एवरेज है, राइट आर्म जो है मीडियम पेसर गेंदबाज हैं, लास्ट मैच में इनको विकेट नहीं मिला था, तो इस देखिए विकेट लास्ट उसके पिछले मैच में पाँच विकेट है, एक विकेट है, जीरो विकेट है, तो इनको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए आप मेरे कमेंट बॉक्स सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे हिसाब से इनको जो है कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलना है, है ना। अब हम सलमान इरशाद की बात कर लेते हैं, तो हर एक मैच में बंदा ये विकेट मारता है, कल के मैच में भी विकेट मारेगा। क्यों? क्योंकि वेन्यू पे देखिए अब तेरह मैच में पच्चीस विकेट है और हेड टू हेड में चार मैच में चार विकेट है, तो कल के मैच के लिए भी इनका पॉसिबिलिटीज़ बनता है विकेट मारने का। लूक वुड की बात करें तो कल के मैच के लिए मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूँ, ठीक है। जिशान की बात करें तो इनको भी कल के मैच के लिए मैं ड्रॉप करके चलने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने मैं जो कल टीम बनाऊंगा ना वो बैटिंग पर्सपेक्टिव से ही टीम बनाऊंगा। बैटिंग के बहुत सारे कॉम्बिनेशंस मैं आपको कल टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा, पक्के से मैं बता रहा हूँ आपको। कल के मैच के लिए कम से कम पाँच से छः टीमें विथ कॉम्बिनेशन के साथ देने वाला हूँ मैं। कराची किंग की हम बात करें तो शान मसूद, जेम्स और सैयद शोएब मलिक, ठीक है, Mohammad Nawaz, Kieron Pollard, Daniel Sams, Hasan Ali, Mir Hamza और तबरेज़ शमसी, आमिर, ठीक है। ये है कराची किंग की टीम, ठीक है। और ये लास्ट मैच अपना हार के आ रही है तो थोड़ा सा दुख है इनके लिए। स्टार्टिंग ओवर की बात करें तो हमजा, आमिर और डेनियल सैम्स मिलके स्टार्टिंग ओवर फेंकते हैं और यही जो है मिलके लास्ट ओवर भी फेंक डालते हैं, ठीक है। डेथ ओवर की भी बॉलिंग यही कर देते हैं। तो कल के मैच के लिए फिर से मैं अगर ट्राई करूंगा तो डेनियल सैम्स और आसिफ हसन अली को अपनी टीम में लेने वाला हूं, ठीक है, कल के मैच के लिए। आमिर को मैं कल के मैच के लिए जो है ड्रॉप करके चलने वाला हूं, ठीक है, इतना याद रखिए। शान मसूद की बात करें तो इनका रिसेंट फॉर्म तीस रन है, इकतालीस, निन्यानवे, पैंतीस, एक सौ इक्कीस, तीन रन है। वेन्यू पे अट्ठाईस का एवरेज है, हेड टू हेड में उनतीस का एवरेज है। तो कल के मैच के लिए ये मेरी टीम में होंगे, ठीक है, जीएल की टीम में होंगे। जेम्स विंस की बात करें तो जेम्स विंस का जो फॉर्म है वो ठीक ठाक ही है, कल के मैच के लिए ये भी मेरी टीएल में होंगे, टीम में होंगे, इतना कंफर्म है। ये दोनों मेरी टीम में होने चाहिए। अब इन दोनों में से कोई अगर नहीं होगा तो मेरे टीम में आएंगे शोएब मलिक, ठीक है, इतना याद रखिए। शोएब मलिक लास्ट मैच में तिरपन रन बना चुके हैं और वेन्यू पे देखिए आउट ही नहीं होते हैं, आठ सौ चौरासी का एवरेज है भाई, अलग ही खेलता है ये। हेड टू हेड में पैंतीस का एवरेज है, तो इस वेन्यू पे तो आउट नहीं होते, तो शोएब मलिक जो है आप अपनी टीम में रख सकते हैं। और ये कैप्टन या वाइस कैप्टन के भी प्रबल दावेदार हैं कल के मैच के लिए, तो आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कल के मैच के लिए बना सकते हैं। नवाज को मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूंगा, पोलार्ड को अपनी टीम में ज़रूर रखने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि भाई ये कभी कभी विकेट भी मार देता है। वेन्यू पे जो है अड़तीस का एवरेज है और हेड टू हेड में आप देखिए ना इक्यानवे का एवरेज है, तो इसलिए ये मेरी टीम में कल के मैच के लिए होंगे। और इनका देखिए बहुत दिन से एक भयंकर पारी ड्यू है, ठीक है, भयंकर पारी ड्यू है, तो हो सकता है कि कल के मैच के लिए यही जो है भयंकर पारी हो। डेनियल सैम्स को मैं इसलिए अपनी टीम में रखूंगा क्योंकि ये बल्लेबाज के साथ साथ जो है एक लेफ्ट आर्मर फास्ट बॉलर भी हैं, तो इसलिए मैं अपनी टीम में इनको रखना चाहूँगा। हसन अली को आप हो सकता है कि ड्रॉप करके चल सकते हैं, क्योंकि ये अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, क्या पता कल के मैच में लिए क्या होने वाला है, लेकिन आ, मेरे हिसाब से इनको आप जीएल की टीम से ड्रॉप करके चलिएगा। मीर हमज़ा आपके लिए कल के लिए मैच के लिए ट्रम्प प्लेयर होंगे, ठीक है। मीर हमज़ा को मैं अपनी टीम में ज़रूर रखने वाला हूँ। शामसी को अपनी टीम से ड्रॉप करके चलूँगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे स्पिनर का मेरे हिसाब से कोई काम नहीं है। एमडी आमिर खान की बात करें तो इनको भी मैं ड्रॉप करके कल के मैच के लिए चलने वाला हूँ, इतना मैं बता रहा हूँ। तो ये रही बात विश्लेषण जो है अभी तक मेरे अकॉर्डिंग प्लेयर्स का, ठीक है। फाइनल जो टीम होगी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी कि किस टीम के साथ मैं खेल रहा हूँ। तो टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं भाई, कम से कम छः टीमों का कॉम्बिनेशन कल के मैच के लिए दूंगा मैं, और आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बताऊंगा कि किसको आप बना सकते हो कल के मैच के लिए, ठीक है। तो ये रहा अभी तक प्लेयर्स का विश्लेषण। अब हम बात कर लेते हैं स्ट्रेटजी की और जो है आपके सिलेक्शन परसेंटेज की। तो स्ट्रेटजी में सबसे पहले आप टारगेट डिफाइन करेंगे कि टारगेट क्या होने वाला है। टारगेट कल का मैच का होगा 190 प्लस लॉस ऑफ 6 विकेट, ठीक है। यही कल के मैच के लिए टारगेट होने वाला है 190 प्लस, चाहे कोई भी दोनों में से कोई भी टीम खेले, दस, दस, दस जो है रन ऊपर या नीचे, बट इतना रन तो बनने वाला है कल के मैच के लिए, ठीक है। अब जब इतना रन बनेगा तो आपको जो है लेना किसको है, टॉप ऑर्डर बल्लेबाज जो भी हैं आपको उनको ज़्यादा प्रेफर करना है लेने के लिए। यानी नंबर चार के अगर हैं टीम में, नंबर चार, चार नंबर के लगभग दोनों ही टीम से तीन तीन प्लेयर अगर आप चूज़ कर लेते हैं, या एक टीम से तीन प्लेयर और एक टीम से दो प्लेयर, तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा कल के मैच के लिए आपके लिए, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे टॉप ऑर्डर रन आउट ही नहीं हो रहा है भाई, तो विकेट मार रहा है, ठीक है। और डेथ ओवर में जो बॉलर हैं उनको डेथ ओवर में, फर्स्ट इनिंग में जो बॉलर होंगे उनको डेथ ओवर में जो फेंकेंगे उनको ज़्यादा गेंद विकेट मिलने के चांसेस हैं कल के मैच के लिए। अब हम बात कर लेते हैं, ये तो रहा मेरा एनालिसिस अबाउट कि कौन से ऑर्डर पे कौन से प्लेयर को लेना है, ठीक है। बट प्लेयर सिलेक्शन के लिए एक चीज़ और, और ध्यान रखिएगा आप, सिलेक्शन परसेंटेज, ठीक है। सिलेक्शन परसेंटेज में बहुत ज़्यादा प्लेयर हाई परसेंटेज वाले मत लीजिएगा, ठीक है। हाई परसेंटेज वाले बहुत ज़्यादा प्लेयर नहीं होने चाहिए आपके, चार प्लेयर ऐसे होने चाहिए जिनका परसेंटेज क्या हो, चार प्लेयर ऐसे होने चाहिए जिनका परसेंटेज हाई परसेंट हो, यानी ग्रेटर देन कितने होने चाहिए, सेवेंटी परसेंट। चार प्लेयर आपको ऐसे लेना है जिनका परसेंटेज क्या हो, मीडियम हो, ठीक है। यानी वो आपके कितने होने चाहिए, सत्तर परसेंट से कम और तीस परसेंट से ऊपर वाले जो प्लेयर होंगे उनको जो है आपको चार प्लेयर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको लो सिलेक्शन परसेंटेज वाले से कितने प्लेयर लेना है, ठीक है, लो सिलेक्शन परसेंटेज वाले से प्लेयर लेना है आपको तीन, ठीक है, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या है तीस परसेंट से कम हो, उनको जो है आपको अपनी टीम में रखना है। या फिर अगर यहाँ से आप चार प्लेयर ले रहे हैं ना, ठीक है, यहाँ से अगर आप चार प्लेयर ले रहे हैं तो आपको जो है इस ऊपर जस्ट इसके ऊपर वाले को ही चेंज करना है, यहाँ से तीन प्लेयर ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का ध्यान रख के कल के मैच के लिए सिलेक्शन परसेंटेज का भी ध्यान रखिएगा कल की टीम बनाते समय। और किस प्लेयर को लेना है उसके लिए मैंने आपको उन प्लेयर्स का स्टैट्स और उन प्लेयर्स की एनालिसिस के बारे में आपको मैंने बता दिया है। तो कल की जो टीम होगी वो आप जो है बैटिंग पर्सपेक्टिव से ही टीम बनाइएगा, ठीक है, बॉलिंग पर्सपेक्टिव से टीम बिल्कुल मत बनाइएगा। बहुत ज़्यादा रन बन रहा है, बहुत पाटा विकेट है, पिछले कुछ मैचेस में ये चीज़ें देखी गई हैं, ठीक है। और कल का जो पिच क्या होगी, लाइव पिच क्या होगी, वो तो मैं आपको फुटेज देख के बता ही दूंगा कि कल का जो मैच है वो किस पर्सपेक्टिव में आपको टीम बनानी है। तो I hope कि ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो, ठीक है। ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल दोस्तों नहीं ज्वाइन होना ना भूलिए, वहाँ पे मैं प्रोवाइड करता हूँ फ्री की जीएल टीम बिना एक रुपये लिए। मेरे नाम पे अगर कोई आपसे एक रुपये लेता है तो उसको देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पिच रिपोर्ट प्रोवाइड करता हूँ, ये पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ कि ताकि जब भी आप अपनी टीम बनाएं आपको एटलीस्ट डेटा की कोई कमी ना हो, एनालिसिस की कोई कमी ना हो। बस आपको थोड़ा सा दिमाग यूज़ करना है अपना और जीएल जीते, एसएल जीते, ठीक है, जीएल जीतने के बिल्कुल करीब आए, ये मेरा मोटिव है वीडियो बनाने का, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।